हेलो my dear student, आज की इस क्लास के अंदर आपके सामने जो दिख रहा है इंस्ट्रूमेंट एपरेटस जो है वो optical bench है और आप समझ चुके होंगे कि आज अपन डिस्कस करने वाले हैं optical bench के बारे में। एक बहुत ही अच्छा एक्सपेरिमेंट है बेटा, बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है पर टिपिकल भी है बेटा, बच्चों के लिए बड़ी प्रॉब्लम करता है ये। इसमें पता भी नहीं चलता है कि किसको ऑब्जेक्ट मानना है, किसको इमेज मानना है, लेंस की क्या पोजीशन रखनी है, ऑब्जेक्ट पिन की पोजीशन क्या रखनी है और किस प्रकार से इसकी रीडिंग्स लेनी है, वो सब कुछ आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। आपको हर एक पॉइंट टू पॉइंट आपको बताने वाला हूं कि इसमें आप किस प्रकार जो है रीडिंग लेंगे, किस प्रकार आप इस प्रैक्टिकल को लिखेंगे बेटा, हर एक पॉइंट जो होगा वो आपको बताऊंगा। सबसे पहली बात, इस इंस्ट्रूमेंट्स को जो अपन कहते हैं वो कहते हैं optical bench. इस optical bench से बेटा बहुत से एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। आज जो अपन इस एपरेटस से जो प्रैक्टिकल करने वाले हैं वो है बेटा उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना। बेटा convex lens की फोकल लेंथ फाइंड करेंगे। convex lens जो यहाँ लग रखा है बेटा, इसकी अपन फोकल लेंथ फाइंड करेंगे। अब इसकी फोकल लेंथ फाइंड करने के लिए मैं आपको बता दूं, अपने पास जो है वो पिन्स ले रखी है, दो दो पिन है, ठीक है। इन पिन में एक ऑब्जेक्ट पिन होती है और एक इमेज पिन होती है बेटा, एक ऑब्जेक्ट पिन होती है और एक इमेज पिन होती है। तो ये आपका लेंस है, इस लेंस के इस साइड में जो है इसको मैं बेटा ऑब्जेक्ट पिन मान रहा हूं। क्या मान रहा हूं बेटा? ऑब्जेक्ट पिन मान रहा हूं, जबकि ये जो होगी मेरी इमेज पिन होगी, ये जो होगी वो मेरी इमेज पिन होगी। इस एक्सपेरिमेंट में ये जो ऑब्जेक्ट पिन है और ये लेंस, इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो अपना u होगा और जो लेंस और इमेज के बीच की दूरी होगी वो होगा अपने पास v। इसको मैं जनरली a पॉइंट बोलूंगा, इसको b बोलूंगा और इसको c बोलूंगा। B और a का जो डिफरेंस होगा वो अपन को बताएगा u को, और c और b का जो डिफरेंस होगा वो बताएगा v को। उत्तल लेंस से जो इमेज बनता है बेटा वो उल्टा और सीधा, वास्तविक और आभासी दोनों ही मिलता है। आप लोगों ने थ्योरी के अंदर कंप्लीटली पढ़ रखा होगा कि जब आप ऑब्जेक्ट को अनंत से लेके एफ तक लाते हो तो उस केस में जो आपकी इमेज बनती है वो एफ से अनंत की तरफ जाती है और वो उल्टी और वास्तविक होती है, उल्टी और वास्तविक होती है, पर्दे पे प्राप्त होती है बेटा। यही जब आप एफ से ओ ऑप्टिकल सेंटर तक जाते हो तो उस केस में जो इमेज बनती है वो आभासी होती है और सीधी होती है, उसको पर्दे पे प्राप्त नहीं कर सकते हैं बेटा। तो अपनी जो भी ऑब्जर्वेशंस होगी, जो भी रीडिंग्स होगी वो अनंत से लेके बेटा एफ तक की होगी, एफ तक की होगी बेटा। तो यहाँ पर उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए बेटा इस ऑब्जेक्ट पिन की इमेज जो होगी, ऑब्जेक्ट पिन की जो इमेज जो होगी वो इसके सामने जो होगी वो इस साइड में बनेगी, इस साइड में, ठीक है, उल्टी होगी और वास्तविक होगी, उल्टी होगी और वास्तविक होगी, ठीक है। उसकी इमेज को देखने के लिए बेटा अपन फ्रंट फेस से उसको देखेंगे लेंस के अंदर, तो अपन को यहाँ पर उल्टी और वास्तविक इमेज दिखाई देगी, उल्टी और वास्तविक इमेज दिखाई देगी। और उस उल्टी और वास्तविक इमेज की पोजीशन पे उस इमेज पिन को लेके जाना होगा बेटा, इस इमेज पिन को उसके नीचे लेके जाना होगा और उनकी सेम पोजीशन लानी होगी बेटा। और वही जो होगी वो अपनी इमेज की पोजीशन होगी बेटा। ठीक है, तो इसको पूरा पढ़ेंगे। इस प्रैक्टिकल को करने से पहले आपको कुछ थ्योरी पॉइंट जो आपको लिखने होते हैं वो अपन डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद में अपन बात करते हैं कि इस प्रैक्टिकल को कैसे करेंगे। इसकी टेबल बना लेते हैं, इसका फॉर्मूला लिख लेते हैं और फिर इसकी रीडिंग्स कैसे लेनी है वो भी आपको बताएंगे। तो बेटा जो प्रैक्टिकल एग्जाम होगा उसके अंदर रैंडम आपको कॉपी मिलेगी, ठीक है, उस रैंडम प्रोसेस या लॉटरी सिस्टम से जो आपको कॉपी मिलेगी उसके अंदर एक स्लिप लग रखी होगी जिसके अंदर मेन मेजर, जिसमें आपको मेजर एक्सपेरिमेंट दे रखा होगा। ये मेजर एक्सपेरिमेंट मैंने ले रखा है। जैसे इसमें जो क्वेश्चन है अपने पास यूवी अथवा एक तो यूवी अथवा one upon U one upon V के मध्य ग्राफ खींचकर उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना बेटा। ये तो यहाँ ध्यान रखना अथवा दे रखा है, या तो आपको क्वेश्चन दिया जाएगा यू और वी के बिटवीन या दिया जाएगा दिया जाएगा one upon U one upon V के मध्य ग्राफ खींचकर उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना पड़ेगा। दोनों में से एक दिया जाएगा, दोनों नहीं होंगे। ठीक है, छह ऑब्जर्वेशन आपको लेंगे होंगे। तो इसका जो सबसे पहला पॉइंट जो आता है वो अपन ने सारे एक्सपेरिमेंट्स में देखा। सबसे पहला पॉइंट जो पॉइंट लिखते हैं अपन वो आता है सर्किट डायग्राम या फिर रे डायग्राम। अब चूंकि अपने पास ये ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है तो नो डाउट अपने पास जो पहला पॉइंट आएगा वो आएगा रे डायग्राम, किरण चित्र। और किरण चित्र में जो आपका डायग्राम बनेगा उसके अंदर सिंपल सा आपका डायग्राम मैंने बना रखा है, वो कुछ इस प्रकार से रहेगा, इस प्रकार से। ये यहाँ पर ये डायग्राम कैसे बना तो मैं आपको बता दूं, ये मैंने लेंस मान रखा है, convex lens है, ये मेरी ऑब्जेक्ट पिन है, ये ऑब्जेक्ट पिन ए बी मैंने लेट कर रखी है, ठीक है। और ये जो पी क्यू शो हो रही है वो है इमेज पिन, वो है इमेज पिन। इस ऑब्जेक्ट पिन से मैंने एक पैरेलल लाइन, पैरेलल रे पास की जो फोकस से पास आउट होगी, और दूसरी मैंने ऑप्टिकल सेंटर से पास की, वो दोनों जहां इंटरसेक्ट कर रही है वो इमेज ड्रॉ होगी, ठीक है। अब यहाँ जो ये इमेज बनती है बेटा वो इन्वर्ट बनती है और रियल बनती है, इन्वर्ट और रियल बनती है। मेरी जो इमेज पिन है वो इमेज के जस्ट नीचे होनी चाहिए, जो मैंने अभी आपको बताई थी। तो ये पी क्यू जो है वो इमेज पिन है, ए ए बी जो है ऑब्जेक्ट पिन है, और ए बी की जो इमेज है वो है ए डैश बी डैश, वास्तविक है और उल्टी है बेटा। ये एल जो है वो आपका लेंस है। यहां पर ध्यान रखना रे डायग्राम बनाने में इस रेज के ऊपर डायरेक्शन बतानी नेसेसरी है बेटा। अगर डायरेक्शन नहीं बताते हो तो उस केस में मार्क्स जो होता है वो एग्जामिनर कट कर सकता है बेटा। यहां पर डायग्राम बनाने के बाद में आपको नोटिफिकेशन भी लिखना पड़ेगा कि ए बी जो है, ए बी वो आपकी ऑब्जेक्ट पिन है, मतलब बिंब पिन है। ए डैश बी डैश जो है, ए डैश बी डैश जो वो आपकी इमेज है बेटा, क्या है, प्रतिबिंब। पी क्यू, पी क्यू जो है वो ऑब्जेक्ट पिन है, मतलब प्रतिबिंब पिन है, और एल जो है आपका उत्तल लेंस है बेटा, convex lens है बेटा, कॉन्वेक्स।
उत्तल लेंस है बेटा। तो ये आपका पहला पॉइंट जो होता है वो क्लियर होता है। उसके बाद दूसरा पॉइंट जो आता है वो आता है फॉर्मूला। उस फॉर्मूले में ध्यान रखना बेटा, अपन को सिंपल सा लेंस फॉर्मूला यूज करना है और लेंस फॉर्मूला जो होता है वो होता है one upon F is equal to one upon V minus one upon U. यहाँ पर एक चीज आपको क्लियर कर लूं, जो ये बिंब की दूरी होती है बेटा रियल बिंब के लिए, वास्तविक बिंब के लिए यू जो होता है वो जनरली नेगेटिव में होता है, हमेशा ही जो होता है वो कैसा होता है, नेगेटिव में। पर अगर आभासी बिंब होता है तो यू का मान पॉजिटिव भी हो सकता है। तो अपने पास यहाँ वास्तविक बिंब है और वास्तविक बिंब के लिए यू नेगेटिव में होता है, तो इस यू को मैं नेगेटिव पुट करूंगा। जब मैं यू को नेगेटिव पुट करूंगा तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। इसको एलसीएम लूंगा, एलसीएम लेके सिंपलाइज करूंगा तो मेरे पास एफ का फॉर्मूला बनेगा U V upon U plus V. तो आपको इस फॉर्मूले को याद रखना है और इस फॉर्मूले को यूज भी करना है बेटा। और इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बेटा अपन ऑब्जर्वेशन टेबल भी ड्रॉ करेंगे बेटा। तो यहां पर फर्स्ट पॉइंट तो क्लियर हो गया। इसी के अंदर सेकंड पॉइंट जो है बेटा वो आपको कौन सा एक्सपेरिमेंट दे रखा है, you we के बिटवीन दे रखा है या one upon U one upon V के बिटवीन दे रखा है, उसके बेसिस पे दूसरा पॉइंट लिखा जाएगा। तो दूसरे पॉइंट में आप लिखोगे, जैसे आपको you we वक्र दे रखा है तो आप लिखेंगे यू और वी के मध्य ग्राफ आयताकार अतिपरवलय प्राप्त होता है बेटा, आयताकार अतिपरवलय प्राप्त होता है, आप ये लिखेंगे, ठीक है। या फिर अगर आपको graph one upon U one upon V के बिटवीन दे रखा है तो आपको ये पॉइंट ना लिख के अगला पॉइंट लिखना है जिसमें आप कहोगे one upon U one upon V के मध्य ग्राफ जो होता है वो सरल रेखा मिलता है। तो आपको केवल दो पॉइंट लिखना है, एक तो लेंस फॉर्मूले से और एक ग्राफ, ग्राफ किस टाइप का बनेगा। जनरली जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो यूवी वक्र पूछा जाता है, तो आप फर्स्ट और ये सेकंड दो पॉइंट लिखेंगे। अगर यूवी ना पूछे तो one upon U one upon V के लिए ये पॉइंट लिख लेंगे। क्लियर। अब यहां पर जो है आपने जो यू वी एफ लेट कर रखे हैं उसी को भी नामांकित करना पड़ेगा और साथ में इनके मात्रक भी लिखने होंगे। आपने एफ जो ले रखा है, एफ, एफ क्या है, दिए गए उत्तल लेंस की फोकस दूरी बेटा, सेंटीमीटर में कैलकुलेट करेंगे तो आपको ब्रैकेट में लिखना है इन सेंटीमीटर। यू जो है वो डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है बेटा, बिंब की दूरी है, ये भी सेंटीमीटर में मेजर करेंगे। और वी जो है डिस्टेंस ऑफ इमेज है बेटा, प्रतिबिंब की दूरी, वो भी सेंटीमीटर में, तो वो भी अपन को लिखना है। ये पॉइंट्स लिखने बेटा बहुत ही जरूरी है। अगर ये पॉइंट्स नहीं लिखते हो तो एग्जामिनर के पास पावर है कि आपके मार्क्स जो है वो इस रेशियो के हिसाब से कट कर सकता है। तो आप ध्यान रखें बेटा, जो भी फॉर्मूला पुट करते हैं उस फॉर्मूले के अंदर जो जो आपने चीजें लेट कर रखी है, जो जो सिंबल्स ले रखे हैं, उन सिंबल्स को किस नाम से पहचाना जाता है, उसका यूनिट क्या होता है, वो आपको सब इसमें शो करना होता है। तो अपने दो पॉइंट क्लियर हुए, first ray diagram, second formula बेटा। इसके बाद में बात करेंगे ऑब्जर्वेशन टेबल की। तो ध्यान रखना बेटा, ऑब्जर्वेशन टेबल ड्रॉ करने के लिए अपने को इस डायग्राम की रिक्वायरमेंट होगी बेटा। इस डायग्राम की हेल्प से आप ऑब्जर्वेशन टेबल बहुत ही इजी वे से बना सकते हो। कि सर कैसे, तो वो अभी देखते हैं बेटा। यहाँ पर एक चीज मैं और भी बता दूं कि ऑब्जर्वेशन टेबल के अंदर जनरली अपन को F की वैल्यू फाइंड करनी है तो U और V चाहिए, और मैंने आपको बताया U जो होता है वो लेंस और बिंब के बिटवीन डिस्टेंस होगी, और जो V इमेज की डिस्टेंस है वो बेटा लेंस, इमेज और लेंस के बीच बिटवीन जो डिस्टेंस होगी। इसको जनरली मैं अगर A लेट कर लूं, इसको मैं B लेट कर लूं और इसको मैं क्या लेट करूंगा C, तो मेरा जो U होगा वो B और A के बिटवीन डिस्टेंस होगा, और जब मैं बात करूंगा V की तो वो होगा C माइनस B बेटा। तो देखना अपन, तो मैंने पहले से ही जो है वो, अ, टे-, मैं ऑब्जर्वेशन टेबल मैंने ड्रॉ कर रखी है। उस ऑब्जर्वेशन टेबल में सबसे पहला पॉइंट जो है वो सीरियल नंबर है बेटा, जो हमेशा ही होता है। दूसरा पॉइंट जो है बेटा, जैसे जैसे ये पॉइंट्स हैं बेटा, उन्हीं पॉइंट्स के अकॉर्डिंग मैंने जैसे सबसे पहले ऑब्जेक्ट पिन ले रखी है तो मैंने लिख दिया पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट पिन, या फिर आप लिख सकते हो बिंब पिन की स्थिति, जिसको मैं जनरली बोलूंगा small a, small a. Second जो है पोजीशन ऑफ लेंस, मतलब लेंस की स्थिति, जिसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा पॉइंट बी से बेटा, इसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा बी से। तीसरा जो है वो मेरे पास इमेज पिन है, तो मैंने लिख दिया इमेज पिन की स्थिति या पोजीशन ऑफ इमेज पिन, तो उसको मैंने सी से रिप्रेजेंट कर रखा है बेटा ये। तो ये ए बी सी, बिंब की स्थिति, लेंस की स्थिति और प्रतिबिंब पिन की स्थिति, तो वो मैंने ए बी और सी से रिप्रेजेंट कर रखा है। अब यहां पर मैंने अभी आपको बताया कि जो बी और ए के बिटवीन जो डिस्टेंस होगी, मतलब लेंस और ऑब्जेक्ट के बीच की डिस्टेंस होगी, उसको यू से रिप्रेजेंट करते हैं बेटा। तो मैंने यू के लिए लिख लिया B minus A, B minus A, और मेरे पास जो इमेज की डिस्टेंस होगी वो होगी बेटा सी माइनस बी, तो मैंने v is equal to लिख दिया सी माइनस बी, तो मेरे पास यू भी आ गया और वी भी आ गया। अब आगे मुझे फोकल लेंथ फाइंड करनी, फोकल लेंथ का फॉर्मूला लिख दिया मैंने f is equal to U V upon U plus V. अब यहां पर एक चीज ध्यान रखना, अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है ये वाला क्वेश्चन वन अपॉन यू और वन अपॉन वी के मध्य ग्राफ खींचो, तो बेटा आपको यहां पर एक कॉलम और बनाना होगा। आप लिखोगे वन अपॉन यू और इसी के साथ में आपको लेना होगा वन अपॉन वी। ये, ये दो कॉलम जो होंगे वो आपको और ड्रॉ करने होंगे बेटा, और इनकी जो वैल्यूज आएगी वो सेंटीमीटर इनवर्स में आएगी बेटा, सेंटीमीटर इनवर्स ये। तो वन अपॉन यू और वन अपॉन वी का आप कॉलम तब ड्रॉ करेंगे जब आपको वन अपॉन यू और वन अपॉन वी के मध्य ग्राफ पूछा जाए, वरना आप केवल यहीं तक जो है उसको सिंपलाइज करेंगे। क्लियर? अब यहां पर बेटा मैं आपको और बता देता हूं कि कुछ डाटा जो है आपको डायरेक्ट लिखने होते हैं और एक्सपेरिमेंट करके जो आपको डाटा लिखने हैं कौन से है वो भी मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले जो सीरियल नंबर है बेटा वो आप डायरेक्ट लिख सकते हो।
वन नंबर,
टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स।
सिक्स ऑब्जर्वेशन आपको लेने नेसेसरी है बेटा। अगर सिक्स ऑब्जर्वेशन नहीं लेते हो तो उसी रेशियो के अंदर आपके मार्क्स भी कट कर लिए जाएंगे। अब इस पूरे एक्सपेरिमेंट के अंदर मैं आपको बता दूं कि अपन जो लेंस की पोजीशन है बेटा, लेंस की पोजीशन, इस लेंस की पोजीशन को फिक्स रखेंगे बेटा, लेंस की पोजीशन को फिक्स रखेंगे। जनरली आप 50 पे या 60 सेंटीमीटर पे फिक्स कर लो। जैसे मेरी आदत है बेटा, मैं इसको जनरली 60 या 70 पे फिक्स करता हूं, तो मैंने इसको सपोज 60 सेंटीमीटर पे फिक्स कर लिया, 60 सेंटीमीटर। तो आपका ये जो लेंस की पोजीशन है वो हमेशा के लिए फिक्स कर दो बेटा, 60 सेंटीमीटर। ये इसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है बेटा, 60 सेंटीमीटर मतलब 60 सेंटीमीटर। इसी के बाद में जो ऑब्जेक्ट पिन है बेटा, इस ऑब्जेक्ट पिन को भी आप अपने अकॉर्डिंग ही रखेंगे। तो इसके लिए भी बेटा मैं जनरली इनिशियली ऑब्जेक्ट को 0 सेंटीमीटर पे, 5 सेंटीमीटर, फिर 10 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर बेटा, ये, ये वैल्यूज जो है मैं जनरली रखता हूं, ठीक है। यहां पर जो है अगर आपको ए और बी मिल गया बेटा, सी आपको प्रैक्टिकली करके फाइंड करना पड़ेगा। तो जब ए और बी मिल गया तो आप यू की वैल्यू भी आइडेंटिफाई कर सकते हो। यू जो होता है वो होता है बी माइनस ए, मतलब b minus a, 60 minus 0 जो आएगा वो आपको मिल जाएगा 60 सेंटीमीटर, 60 माइनस 5 55 सेंटीमीटर, 60 माइनस 10 मतलब 50 सेंटीमीटर, 60 माइनस 15 मतलब 45 सेंटीमीटर, 60 माइनस 20 40 सेंटीमीटर और 60 माइनस 25 इट मीन्स 35 सेंटीमीटर बेटा। तो आपको मैं ये बता चुका हूं कि ये जो ऑब्जर्वेशन टेबल है इसमें 1 2 3 3 कॉलम जो है आप बिना एक्सपेरिमेंट किए हुए पहले ही फिल कर सकते हैं। अब यहां पर जब ऑब्जेक्ट पिन की पोजीशन रखने के बाद में इमेज पिन की पोजीशन कहां बनेगी बेटा, वो जो वैल्यू आएगी वो यहां पुट करोगे और फिर इस सी में से बी को लेस करोगे तो आपको वी मिलेगा बेटा। तो अपन को अब एक्सपेरिमेंट करना है, एक्सपेरिमेंट करके अपन को सी की वैल्यू आइडेंटिफाई करनी है। सी की वैल्यू मिलेगी तो सी में से आप बी को लेस करोगे तो आपको वी मिलेगा बेटा। फिर अपन करेंगे उसकी कैलकुलेशन बेटा, क्लियर है? तो अपन पहले इसके एक्सपेरिमेंट करते हैं, उसके बाद में अपन देखते हैं कि सी की वैल्यू क्या क्या आती है और अभी अपन नोट भी करेंगे। जैसे अभी मैंने आपको समझाया कि ये जो है अपनी ऑब्जेक्ट पिन है बेटा, क्या है? ऑब्जेक्ट पिन है। तो इस ऑब्जेक्ट पिन, ये लेंस और वो जो है इमेज पिन है। तो इस ऑब्जेक्ट पिन को इनिशियली जो है आप जीरो पे पुट करेंगे बेटा, जीरो पे रखेंगे। कहाँ रखेंगे? जीरो पे। तो इसको मैं जनरली रखूंगा 60 पर और ये जो होगी मेरी इमेज पिन होगी और इस इमेज पिन को मैं यहां पर जो है इमेज सेट करूंगा बेटा, ठीक है। और अपन रीडिंग मेजर करेंगे। अब यहां पर एक चीज जो ध्यान रखनी है कि इसकी जो इमेज ड्रॉ होती है वो इसके ऊपर जस्ट ऐसे उल्टी ड्रॉ होगी ऐसे। अब यहां पर जब आप सामने से देखोगे तो चाहे तो इसकी जो इमेज बनेगी वो इसके जस्ट उल्टी बनेगी और इस पर ही बनेगी इधर, यहाँ पर। अब दोनों सेम पोजीशन पे है या नहीं है उसको आइडेंटिफाई करने का सिंपल सा तरीका है कि अगर ऑब्जेक्ट पिन के ऊपर अगर इमेज होगी, इमेज होगी तो आप जब भी उसको जिस एंगल से भी देखोगे तो वो हमेशा जो होगी वो साथ साथ मूव करती हुई नजर आएगी, साथ साथ मूव करती हुई नजर आएगी। और अगर ये दोनों ही एक ही पोजीशन पे नहीं है और कुछ डिस्टेंस पर है तो उस केस में जब आप अपनी आई को घुमाओगे तो उस केस में इनका जो मोशन होगा वो कभी भी एक साथ में नहीं होगा और ये एक दूसरे से भिन्न भिन्न पोजीशन पे जो होगी वो मोशन करेगी। और जब एक पोजीशन पे होगी और आप डिफरेंट एंगल से भी देखोगे तो वो आपको हमेशा साथ साथ ही नजर आएगी। इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए आपको इस की इमेज को लेंस के इस टिप से लेके इस डायमीटर के अलोंग जो है आपको मोशन करते हुए देखना है बेटा। तो मैं अभी एक रीडिंग सेट करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इमेज किस प्रकार से आपको दिखाई देगी बेटा। तो बेटा आप देख रहे हो कि जो ऑब्जेक्ट पिन है और इमेज पिन है दोनों ही एक दूसरे के ऊपर है, पर ये दोनों को जब मैं मूव करवाता हूं बेटा, एक सिरे से दूसरे सिरे की तरफ जाऊंगा ये, ये तो ये जो है एक दूसरे का सपोर्ट छोड़ रहे हैं बेटा, साथ साथ नहीं चल रहे हैं ये। It means अभी जो है इन दोनों की पोजीशन जो है एक ही पॉइंट पे नहीं है। जब अपन फ्रंट से देख रहे हैं तो उस केस में ये ऊपर नीचे जरूर दिखाई दे रहे हैं, पर यहाँ पर जो है दोनों ही जो है कुछ ना कुछ डिस्टेंस पे इसको अभी थोड़ा सेट करेंगे। सेट करने के बाद देखेंगे कि दोनों की पोजीशन जो है वो, तो ये बेटा रीडिंग एकदम सेट मैंने कर ली है। अब आप एक बार देखें इसको। तो बेटा आप ये देख रहे हो कि जो इमेज पिन और जो इमेज है वो एक दूसरे के ऊपर है। अब अपन क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा जो है अलग-अलग एंगल से चेक करेंगे, ये दोनों जो है वो एक साथ मूव करनी चाहिए बेटा। तो ये देखो एक सिरे से लेके बेटा ये, ये यहाँ लेंस के एक सिरे से लेके दूसरे सिरे तक एक साथ चलनी चाहिए बेटा। ये दोनों ही एक साथ चल रहे हैं बेटा, एकदम परफेक्ट रीडिंग है, एकदम परफेक्ट रीडिंग है बेटा ये, ये। तो इसी प्रकार से आपको रीडिंग सेट करनी है बेटा। अब अपन चेक कर लेते हैं कि रीडिंग आई क्या आपने, वो भी अपन देख लेते हैं। अगर परफेक्ट रीडिंग देखोगे तो ये 85 है और 85 से पहले ये 84, 84.3 जो है वो रीडिंग आ रही है अपने, 84 पॉइंट, 84.3 जो है वो रीडिंग आ रही है। तो मतलब पहली रीडिंग आई अपने पास 84.3। तो फर्स्ट रीडिंग जो है अपन लिख देते हैं बेटा 84.3 सेंटीमीटर बेटा। अब यहां पर बेटा जब v की कैलकुलेशन करते हैं तो v के लिए अपने का c minus b, c minus b 84.3 में से आप 60 लेस करोगे तो आपको मिल जाएगा 24.3 सेंटीमीटर बेटा। तो ये अपन को v मिल गया। अब ऐसे ही मैं क्या करूंगा, हर एक रीडिंग को जो है अभी मेजर करूंगा और उसके बाद में अपन चेक करते हैं कि अपने पास f की वैल्यू क्या आती है बेटा। तो नेक्स्ट अपन रीडिंग देखते हैं। तो बेटा अब जो है इस ऑब्जेक्ट पिन को अपन लेके आ गए हैं 5 सेंटीमीटर पे, ये अपना अभी भी 60 पर है। अब जो ये इमेज पिन होगी वो वापस डिस्टर्ब हो चुकी है, तो अपन इसको थोड़ा सा और पीछे की तरफ शिफ्ट करना पड़ेगा और इसको सेट करना पड़ेगा। तो मैं वापस रीडिंग सेट कर रहा हूँ। अब जो नेक्स्ट रीडिंग मेरे पास जो आई है बेटा वो आई है 85.4, 85.4 सेंटीमीटर, ठीक है। इसको भी आप 60 में से लेस करोगे तो 60 में से लेस करोगे तो आपको मिल जाएगा 25.4 सेंटीमीटर बेटा, 25.4 सेंटीमीटर बेटा। अब मैं आपको जो है 20 सेंटीमीटर वाली रीडिंग जो है वो सेट करके दिखाता हूं बेटा। तो बेटा जो नेक्स्ट रीडिंग ली उसके लिए अपने पास जो देखेंगे वो अपने को मिली है 89.6 सेंटीमीटर बेटा, 89.6 सेंटीमीटर बेटा। इमेज पिन के ऊपर जैसे मैं अपनी फिंगर हटाऊंगा वो आपको इमेज दिखेगी बेटा और वो साथ साथ मूव करेगी बेटा, इस प्रकार से ये दोनों ही जो होती है वो साथ साथ मूव करती है ऐसे यूं देखा। तो बेटा यहाँ पर मैंने आपको दो से तीन इमेज, अ, रीडिंग लेके मैंने बताई और बाकी इमेजेस में, इमेजेस की मैंने रीडिंग ली, ठीक है। और मेरे पास जो है अलग अलग रीडिंग आ गई, उस रीडिंग के अकॉर्डिंग मैंने तो मैंने v की वैल्यू फाइंड की। V की वैल्यू को फाइंड करने के लिए मैंने c माइनस बी किया, c मतलब इमेज पिन की स्थिति में से मैंने लेंस की पोजीशन को माइनस किया और मेरे पास जो है वो v के डिफरेंट डिफरेंट मान जो है वो मैंने कैलकुलेट कर लिए। अब मुझे f की वैल्यू चाहिए, f के लिए फॉर्मूला है u multiply v upon u plus v। तो आपके पास u और v दोनों आ गए, तो गणना, अगला पॉइंट जो है वो गणना, उस गणना के अंदर u और v को अपन रखेंगे और सॉल्व करेंगे। तो गणना के लिए आपको जो पैटर्न रहेगा वो ये रहेगा, पहले फॉर्मूला लिखोगे, फर्स्ट, फर्स्ट ऑब्जर्वेशन के लिए u और v की वैल्यू रखोगे, u और v की वैल्यू लिखोगे और देन जो है उस u और v की वैल्यू पुट करके उसको सिंपलाइज करेंगे बेटा। अब यहाँ पर ध्यान रखना कि आपको वैसे क्वेश्चन के अंदर क्या रखा है कि यूवी वक्र बनाकर जो है वो ग्राफ प्लॉट करके फोकल लेंथ फाइंड करनी है, पर कई बार एग्जामिनर कहता है कि आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके इसकी फोकल लेंथ फाइंड करें, तो आप इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग भी कैलकुलेशन कर लें और ग्राफ के अकॉर्डिंग भी कैलकुलेशन कर ले बेटा। तो यहाँ पर अपन कैलकुलेशन करके इनकी वैल्यूज देखेंगे कि इनकी वैल्यूज क्या रहती है। तो मैं कैलकुलेट कर लेता हूं बेटा, थोड़ा फास्ट हो जाएगा। 60 मल्टीप्लाई 24.3 डिवाइड बाय 84.3, तो मेरे पास जो वैल्यू आई है वो आई है 17.29 सेंटीमीटर। फर्स्ट वैल्यू, सेकंड वैल्यू देखेंगे, 55 मल्टीप्लाई 25.4 डिवाइड बाय 84.4, 16.5 सेंटीमीटर।
तो बेटा अपने कैलकुलेशन की, कैलकुलेटर की हेल्प से थोड़ा फास्ट हो जाए और अपने पास जो मैंने सात ऑब्जर्वेशंस ली, सात ऑब्जर्वेशन के लिए जो वैल्यूज आई मैं आपको बताऊँ बेटा। फर्स्ट जो वैल्यू आई है वो आई है 17.29 सेंटीमीटर, सेकंड आई है बेटा 16.55 सेंटीमीटर, नेक्स्ट आई है 17.4 सेंटीमीटर, नेक्स्ट 17.14 सेंटीमीटर, नेक्स्ट 17.01 सेंटीमीटर, नेक्स्ट 17.22 सेंटीमीटर और नेक्स्ट जो आई है वो 17.55 सेंटीमीटर बेटा। तो यहाँ पर जो है अप्रॉक्स वैल्यू आप अगर देखोगे तो वो 17 के आसपास सारी वैल्यू जो है वो लाई करी। यहाँ पर सारी वैल्यू जो है वो लगभग करेक्ट है। यहाँ पर एक जो वैल्यू अपनी आई है वो आई है 16.5। अब चूँकि यहाँ पर जो u की वैल्यू थी वो u की वैल्यू बहुत ज्यादा थी, इसलिए जो v जो आया वो बहुत ही कम वेरी कर पाया, ठीक है, इसलिए जो है ये थोड़ा सा वेरिएशन दिख रहा है बेटा। तो यहाँ पर इसकी एवरेज वैल्यू भी आइडेंटिफाई करनी है। वैसे मुझे एग्जाम के अंदर जो है छह रीडिंग ही लेनी है, मैंने सात रीडिंग इसलिए ली क्योंकि मेरी शुरुआती जो दो रीडिंग्स आ रही थी, दो या तीन रीडिंग जो थी वो बहुत नियरेस्ट थी, नियरेस्ट थी, इसलिए मैंने जो है एक रीडिंग बढ़ा ली बेटा। तो यहाँ पर इन सबको जोड़कर अगर आप मीन लोगे तो अप्रोक्स 17 आएगा। यहाँ पर मैंने सात ऑब्जर्वेशन लिए तो सातों के लिए बेटा मैं सेवन से डिवाइड करूँगा, एक बार ऐड करके मीन वैल्यू भी निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सबको ऐड किया, ऐड करने पे जो मुझे वैल्यू बनी 120.16 डिवाइड बाय 7, तो मेरे पास वैल्यू आई बेटा 17.16 सेंटीमीटर बेटा। तो focal length जो मुझे कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग मिली वो 17.16 सेंटीमीटर मिली बेटा। पर यहाँ पर अपन को ग्राफ भी प्लॉट करना होगा, तो मैं ग्राफ जो है आपको जनरल वे में समझा देता हूँ। ग्राफ के लिए जो बेटा आप लोगों को ध्यान में रखना होगा वो ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बेटा। एक्स एक्सिस पे आपने you let किया और वाई एक्सिस पे we let किया, तो ध्यान रखना एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में जो आप स्केल लेट करेंगे वो स्केल सेम होनी चाहिए बेटा। स्केल जो होनी चाहिए वो आपकी सेम होनी चाहिए बेटा। तो यहाँ इन जनरल मैंने टेन टेन सेंटीमीटर का ले लेता हूँ। यहाँ पर एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बतानी है, <clears throat> जब ये ग्राफ प्लॉट करोगे तो वो आयताकार अतिपरवलय बनेगा। मैं आपके सामने बना लेता हूं, एक रफ डायग्राम बना, रफ ग्राफ बना रहा हूं बेटा। फर्स्ट पॉइंट जो है वो अपने पास 60 है, 60 पे जो वैल्यू आ रही है वो अप्रोक्स है 24.3 बेटा, 24.3, ये 24.3 अप्रोक्स वैल्यू बना रहा हूं बेटा।
एग्जैक्ट नहीं बना रहा हूं, तुम लोग ग्राफ पेपर पे एग्जैक्ट बनाओगे। ये नेक्स्ट जो है 55 पे जो वैल्यू आ रही है वो है 25 पॉइंट समथिंग, या कुछ मैं बड़ी वैल्यू ले लेता हूं, जैसे मैंने 30, 30 पे वैल्यू देखी वो आई है बेटा 42.3, 30 पे ये 40, 42.3 कुछ ऊपर आ जाएगी बेटा यहाँ पर। ये नेक्स्ट जो है 40, 40 पे जो है 29.6, मतलब अप्रॉक्स 30 बेटा, ये अप्रॉक्स 30 ये। और 50 पे जो है वो 26 है बेटा, 50, 50 पे जो है वो 26, 26.7, मतलब 27 के आसपास बेटा कुछ यहाँ आ जाएगी ये। तो मैंने केवल और केवल चार पॉइंट्स लिए, उन चार पॉइंट से मैं ग्राफ प्लॉट कर लेता हूं बेटा। तो ग्राफ कुछ इस प्रकार से आएगा, अतिपरवलय बनता है ऐसा, ये इस प्रकार से, ये इस प्रकार से ग्राफ प्लॉट होगा। दूसरी बात जो यहां पर अपन एफ की वैल्यू आइडेंटिफाई करते हैं उसका सिंपल सा तरीका होता है कि आप जो है ये ओरिजिन पॉइंट है, इस ओरिजिन पॉइंट से 45 डिग्री पे बेटा लाइन ड्रॉ करेंगे जो इस ग्राफ को बाइसेक्ट करेगा बेटा, दो समान भागों में विभाजित करेगा, समद्विभाजित करेगा, ये 45 डिग्री पे बेटा ऐसे। ये यहां से जब आप 45 डिग्री पे विभाजित करोगे तो ये जो पॉइंट आएगा ये पॉइंट जनरली रिप्रेजेंट करता है टू एफ कॉमा टू एफ को बेटा ये। तो यहां से आप एक लाइन इधर ड्रॉ करें और एक लाइन जो है वो इधर ड्रॉ करें बेटा ये। अगर आपने ग्राफ एकदम परफेक्ट बनाया है तो आप देखेंगे बेटा कि ये दोनों वैल्यूज जो आएगी बेटा वो इस साइड में और इस साइड में अप्रॉक्स सेम आएगी। चूंकि मैंने रियल ग्राफ पेपर नहीं लिया वहां मैं एग्जैक्ट वैल्यू बता पाता, पर यहां पर अगर तुम लोग देखोगे तो ये 30 और 40 के बिटवीन आ रहा है, मतलब अप्रॉक्स 35 होगा बेटा। ये भी जो होगा वो अप्रॉक्स 35 लेट कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहां पर जो आपको focal length मिलेगी बेटा, एफ जो मिलेगा, एफ ये जो भी वैल्यू है उसका हाफ होगा। जैसे मैं इसको ओ मान लेता हूं, इसको ए मान लेता हूं, तो आपको एफ मिलेगा ओ ए बाय टू, क्योंकि ये टू एफ को रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा, ये टू एफ को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर यहां पर अगर दोनों की वैल्यू सेम नहीं आती है तो उस केस में इन दोनों का एवरेज लेके बेटा अपन वैल्यू फाइंड करेंगे। पर यहां पर मैंने टू एफ, यहां पर भी मैंने टू एफ, यहां पर भी मैंने 35 और यहां पर भी मैंने 35 लेट कर लिया, तो मैं डायरेक्ट क्या करता हूं 35 बाय टू कर लेता हूं, 35 बाय टू, तो मेरे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 17.5 सेंटीमीटर बेटा, 17.5 सेंटीमीटर। यहां पर मैं आपको बता दूं कि मैंने ये जो वैल्यू 35 लेट की है यहाँ मैंने जो 35 लिखा है वो केवल और केवल 30 और 40 के बिटवीन आने के कारण लिखा है। हो सकता है ये 34 34.8 हो, 34 हो, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको रिजल्ट मिल जाएगा बेटा। तो इस प्रकार से आपको ग्राफ, ग्राफ भी प्लॉट करेगा। इस ग्राफ में जो ध्यान रखने वाली बात थी वो मैंने ये बता दी आपको कि जो एक्स एक्स की स्केल होगी और वाई एक्स की जो स्केल होगी वो सेम होनी चाहिए। जैसे one column is equal to मैंने माना टेन सेंटीमीटर बेटा, मैंने जो लेट किया one column is equal to ten centimetre, आप फाइव सेंटीमीटर लेट करें और ग्राफ पेपर पे प्लॉट करके बेटा इन रीडिंग्स के अकॉर्डिंग आप ग्राफ बनाएं, आपको एकदम एग्जैक्ट वैल्यू मिलेगी बेटा। क्लियर है? तो यहां पर जब रिजल्ट लिखते हैं बेटा, लास्ट जो पॉइंट आएगा वो रिजल्ट का आएगा। रिजल्ट के अंदर पहला पॉइंट जो आएगा सिंपल सा, क्या दिए गए लेंस के लिए, तो रिजल्ट के अंदर जो आप लिखेंगे सिंपल सी दो बातें लिखेंगे कि दिए गए लेंस की फोकस दूरी जो है आपको 17.16 सेंटीमीटर गणना से और f is equal to 17.5 बेटा ग्राफ से प्राप्त हुई। मैंने ग्राफ रफली बनाया इसलिए 17.5 आ रहा है, आप एग्जैक्ट बनाओगे बेटा 17.2 तक पहुंच जाएगा बेटा। दूसरा लिखोगे यूवी के मध्य ग्राफ जो है वो अति परवलय प्राप्त हुआ, या यू और वी के मध्य ग्राफ संगलित, यू और वी के मध्य ग्राफ जो है, तो नेक्स्ट जो पॉइंट लिखोगे वो लिख दोगे यू और वी के मध्य ग्राफ अतिवलय प्राप्त हुआ। और उसके बाद में आपको बेटा सिंपल सी आपको सावधानियां लिखनी होती है, कम से कम तीन या चार, जो भी आपका एग्जामिनर कहता है उसके अकॉर्डिंग। तो I think तुम लोगों को ये प्रैक्टिकल जो है वो समझ में आया होगा, ठीक है। और कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, ठीक है। इसके ऊपर वाइवा के जो क्वेश्चन है वो भी अपन बनाएंगे और एक वीडियो लेके आऊंगा जिसके अंदर मैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर जितने भी वाइवा के क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे के सारे एक साथ बनाने की कोशिश करूंगा बेटा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो और समझ में आया है, कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है तो बेटा आप जरूर इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो, और कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करें बेटा, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में जहां पर एक नया प्रैक्टिकल जो है आपको और एक्सप्लेन करूंगा और वाइवा के क्वेश्चन भी समझाएंगे बेटा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ओके, बंद कर दे, कर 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 बंद कर। हैं? यो जोड़ी यो ग्राफ बढ़िया बन गयो।
ठीक है।